हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो माई नियो व्लोग तो कैसे आप सब आई होप आप बहुत अच्छे होंगी तो फ्रेंट्स आज फिर मैं काफी दिनों के बाद व्लोगिंग कर रही हूँ आज फिर मैंने सोचे कि चलो एक व्लोग मनाते हैं आज जैस के पापा गए है जैस के दादा को हिसार लेकर क्योंकि उन्हीं अस्तमा की प्रोब्लम है और जिसकी वज़े से उन्हें डोक्टर को दिखाना था तो वो हिसार गए है और जैस के बोड़े पापा दुकान पर है तो आज बच्चों को लेने के लिए स्कूल में मैं गई थी बच्चों को ले आई हूँ उनकी इनिफॉर्म चेंज करके मैंने छट पर भेज दिया है अभी वो थोड़ी देर थूप में बैठे हैं देखते हैं कि क्या कर रहे हैं तो चलो चलते हैं तो देखिए फ्रेंड्स च्ट पर ये सीन है कि मेरी प्यारी सी चोटी सी बेटी च्ट पर जड़ो लगा रही है और जैस मौफली खाके सारे चिलके बिखरा रहा है और देखिए फ्रेंड्स पूरा गाओं कितना अच्छा लग रहा है देखने में और अब धंड आ गए है तो सभी च्टो पर निकल जाते हैं धूप में बैठने के लिए और ठंड की वज़े से हम सभी गमलों को उपर ले आए हैं ये देखिए एक यहां रख दिया है क्योंकि नीचे धूप नहीं आती है और बिना धूप के ये मुझ जाने लग गई इसलिए हम इन्हें उपर ले आए हैं जैस पेटा बैग लिया हो दोनों बैण भाई हो कि उपर स्कूल काम करवा दूमी दूप में बैठके एक तो पेटा कामर पे टांग ले दोनों कैसे लेके आए ऐसे चल्पिटर यहां काम कर ले स्कूल का फोन रख दे नहीं अंदर नहीं बाहर कराओंगे दूप में बैठके आज़ा फिर खेलने जाए यह काम निप्टा के मुफली खाली आज़ा किसका पना थी पर मुंडे की कर बना थी ठीक निकाल आपने अवडी कोफी वारी गुड़ तो मैं इस तरह से धूप में बैठके इनका होम वर्ट कम्पलीट करवाती हूँ और आपसे मिलती हूँ मैं फोड़ जिर बात और यह देखिए रिहा और जैस प्लाट में फोन ले आए है और यहां व्लोगिंग कर रहे है इस वक्त रिहा व्लोगिंग कर रही है फिर जैस करेगा इनकी दादी यहां पर जाडू लगा रही थी तो यह यहां पर व्लोग शूट करने लग गए पर यहां पर जाज़ लगार बहाद कि है अदित बहाद करीजी है दो गाई है छिश्टिकि मेर में है मारा काटिया थिए नद दे कि एर बान। मेर दिकते है देखे यह माई छोटी काथ्या, यह माः बदा काथ्यूँव यह दुम्हाई बदास्यूव जोगाथ्यू तरो भीकेत पहले हित क 어때 शूम साली। यह विवेग द आस अपके हैं ऑधिरा इंडल राइए देल को साफ लिया तो फ्रेंट्स श्याम को तीन-च्यार बजे मैंने च्छत पर इन्हीं होमवर्ट करवा दिया था उसके बाद फिर मैं लग गई थी डिनर बनाने की त्यारी करने अब हमने खाना खा लिया है और जैस के पापा अभी तक दुकान से नहीं आए है और रिहार उसकी मुमी चले ग हुजी हुई है क्योंकि होमवर्ट तो इसका हो गया है और इसने देखी क्या किया है यह देखिए बिलून को बीच से मूड दिया है और देखिए इसका क्या बना दिया है मैं आपको बैक कैमरे दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट्स इस मस्ताने की मस्ती देखिए इसने मिरे से क्या बनवाया है इसकी आइज, लीप्स, हेयर और ये देखिए ये बन गई है इसकी गर्दन बेदेखिए इसकी ना भी को बना दिया इसने बहुत नोटी हो गया है ये और देखिए स्केच के साथ और ड्राइंग का काम कर लिया अपने होमर्ग का ये देखिए हेलो बॉल रैपको और खेलने की वज़े से जैस के पाउं गंदे हो गए है इसलिए गर्म पानी में धो रहा है आई बेटा चिटे लगए और देख रहा है ये फुकरे का शो रिहा बाबू भी आ गया क्या हो गया और चोट दिखाई आपकी चोट दिखाई बेटा ये देखिए अज रिहा गिर गई है और इसके कितनी चोट लग गई है बहुत तेज भागती है इसी वज़े से देख रही है जेस ने क्या बना दिया बेटा देख बैलून का देख ये देख देख आई इयर लिप शेयर सब कुछ बना दिये देख पेट भी बना दिया गर्दन भी बना दी इसकी है ना आपने दोड़ें के पैर आप तो सूस डाल रहे थे हैं ना खेलते टाइम और ये देखिए फ्रेंड्स रिहा ने पी अपना ब्लून उठा लिया है और अभी ये भी बनवाएगी जैस से अपना ये देखिए गर्दन वाला क्या बना रहे है वो तो जैस बन रहे है ये बनेंगी रिहा है ना जशनी इसकी रिहा बना दे ठीक है नी यही बनाएगा इच्चू यही बनाएगा बटा तो फ्रेंट्स आज की व्लोग का यहीं एंड करते हैं क्योंकि अभी मुझे जैस को सुलाना है इसी नहीं दाने लग भी है तो आज की व्लोग का यहीं एंड करते हैं आप से मिलते हैं कल एक नए व्लोग में अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए नियू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना थैंक यू सो मच पर वाचिंग बाए